आजकल सभी लोग चाहते हैं कि हमारे Garden में कुछ न कुछ पौधे हो, फूलों वाले पौधे हो, चाहे इंडोर पौधे हो, चाहे कोई भी पौधा हो, वो चाहते हैं कि फ्री में हमारे Garden में ऐड हो और ढेरों सारे पौधे हम फ्री में ही तैयार करें। तो कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिन्हें आप बीजों से तैयार कर सकते हैं, तो कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिन्हें आप कटिंग से तैयार कर सकते हैं, तो कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं दोस्तों जो आप divide करके Root division से उन्हें भी तैयार कर सकते हैं। तो मैं आज बात करने वाली हूं दोस्तों, ऐसे कौन-कौन से पौधे हैं जिन्हें आप Root division से घर पर बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं और एक पौधे से आप ढेरों सारे सैकड़ों हज़ारों पौधे फ्री में ही बना सकते हैं। कुछ ऐसे प्लांट होते हैं दोस्तों जो बहुत ही अच्छे और सस्ते भी होते हैं, तो कुछ ऐसे होते हैं जो महंगे होते हैं। बस एक बार ख़रीदना है और उसे आप ढेरों सारे पौधे फ्री में तैयार कर सकते हैं divide करके, और उसे आप किसी को दे भी सकते हैं या खुद ही अपने Garden को सजा सकते हैं। हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel. तो आज चलिए ऐसे कौन-कौन से पौधे हैं जिन्हें आप divide करके लगा सकते हैं, तो चलते हैं दोस्तों। तो सबसे फर्स्ट नंबर पर ये है एलोवेरा का प्लांट। बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट होता है दोस्तों, एक मेडिसिनल प्लांट भी है और ये रूटिंग हार्मोन का भी काम करता है। फर्टिलाइज़र भी इसे बना करके आप अपने सभी पौधों में डाल सकते हैं और इसका जेल जो होता है वो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसका जूस लोग पीते हैं और इसके जेल को बालों में लगाते हैं और यहाँ से बगल-बगल साइड से ढेरों सारे बेबी प्लांट्स बन जाते हैं दोस्तों। तो इसको आप divide करके Root division से इसको लगा सकते हो। और इसके साथ ही साथ ये एक बहुत ही शुभ पौधा होता है, जिसके घर में ये होता है वहाँ लक्ष्मी माँ की निवास रहती है। और दूसरे नंबर पर दोस्तों आप रियो का पौधा ज़रूर लगाइए, ये भी बहुत जल्दी मल्टीप्लाई होता है और Root division से इसे आप अलग करके ढेरों सारे पौधे बना सकते हैं। बस एक प्लांट आप लाएंगे तो उससे ढेरों सारे प्लांट आप फ्री में ही तैयार कर सकते हैं। सैकड़ों प्लांट, हज़ारों प्लांट फ्री में ही बन जाते हैं। और इसमें कलरफुल पत्तियां इसकी काफ़ी खूबसूरत लगती हैं, नीचे से पर्पल ऊपर से ग्रीन, देखने में काफ़ी खूबसूरत लगती है। इसे आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं और किसी भी प्लांटर्स में लगा सकते हैं या हैज के रूप में भी लगा सकते हैं इसे। और नीचे से इसको बस divide करना है दोस्तों, चाहे तो इसको ऊपर से कट करके आप लगा सकते हैं, divide करके भी लगा सकते हैं, दोनों तरह से ये लग जाता है। आपको नर्सरी में ये बीस पच्चीस रुपए में, कहीं कहीं पर पचास रुपए में भी ये मिल जाता है। और कटिंग से divide करके दोनों तरह से बहुत ही आसानी से ये लग जाता है। एक पौधे से आप सैकड़ों पौधे, हज़ारों पौधे फ्री में ही तैयार कर लेंगे। तो उसके बाद दोस्तों ये है जीजी का प्लांट। ये जीजी बहुत ही शुभ पौधा माना गया है, तो इसे आप ज़रूर अपने घर में लगाइए। और इसे बल्ब से और पत्तियों से दोनों तरह से कटिंग से भी लग जाता है। बल्ब से, इसमें बल्ब होते हैं, इसको divide करके आप ढेरों सारे पौधे फ्री में तैयार कर सकते हैं। ये भी divide होता है, इसमें बल्ब जो होते हैं divide होते हैं और पत्तियों से भी बहुत ही आसानी से लग जाता है, कटिंग से भी लग जाता है। ये महंगे प्लांट आते हैं, आपको दो ढाई सौ तीन सौ में पर प्लांट मिल जाएंगे।
और उसके बाद दोस्तों ये है पेंडेनेंस का प्लांट। इसकी पत्तियाँ देखने में काफ़ी खूबसूरत लगती हैं, वेरीगेटेड पत्तियाँ होती हैं। ये इसे भी आप Root division से divide करके लगा सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत परमानेंट पौधा है, इंडोर पौधा है। आप इसे हैंगिंग बास्केट में या किसी भी प्लांटर्स में लगा देंगे, बहुत जल्दी ये मल्टीप्लाई होता रहता है और इसे आप Root division से बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। इसे आप ज़रूर लगाइए अपने Garden में। उसके बाद दोस्तों ये है सिंगोनियम का प्लांट। काफ़ी खूबसूरत ये परमानेंट इंडोर प्लांट होता है। इसमें आपको वैरायटीज़ ढेरों सारे मिल जाएंगे। कलर की बात करें दोस्तों तो कलर भी आपको ढेरों सारे मिल जाएंगे। पिंक हो गया, वाइट हो गया, ग्रीन हो गया, तो ढेरों सारे इसमें आते हैं। लाइट पिंक हो गया और ये भी Root division से बहुत ही आसानी से लग जाता है। divide करके आप ढेरों सारे प्लांट फ्री में ही तैयार कर सकते हैं। और ये महंगे प्लांट थोड़े आते हैं, पचास साठ रुपये में आते हैं दोस्तों। जो पिंक सिंगोनियम होता है, जो ग्रीन पत्तियों वाला होता है वो सस्ते आते हैं, लेकिन ये वाले महंगे आते हैं। और इसमें एक ये वैरायटी है दोस्तों, छोटी पत्तियों वाला है। ये छोटे-छोटे ही प्लांट इसके रहते हैं, ये भी मल्टीप्लाई होते रहते हैं। आप इसको divide करके लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये है शुभ पौधा पीस लिली का। ये बहुत ही शुभ पौधा माना गया है और एयर प्यूरिफाइड प्लांट भी है। इसे लोग अपने घरों में पसंद करते हैं लगाना, तो इसे आप ज़रूर लगाइए अपने घर में। ये इंडोर पौधा है और इसमें वाइट कलर के फ्लावर भी खिलते हैं और इसे आप Root division से, कटिंग से दोनों तरह से लगा सकते हैं। Root division divide करके आप ढेरों सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यह है लेपर्ड लिली। ये भी बहुत खूबसूरत इंडोर परमानेंट प्लांट है। इसमें बल्ब होते हैं, इसे आप divide करके लगा सकते हैं और ये पत्तियों से भी बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। इसमें देख सकते हैं जड़ें भी बन गई हैं दोस्तों। तो मैंने ट्राई किया था पत्तियों से लगाना कि होता है कि नहीं, बस मैंने इसे इसकी पत्तियां ऐसे ही लगा दी थी, मैं जानती नहीं थी बस, लेकिन इसमें रूट निकल आए हैं, जड़ बने गए हैं दोस्तों। तो इसे आप Root division से भी लगा सकते हैं और जो पत्तियों से भी ग्रो कर सकते हैं। इसमें बल्ब होते हैं, बल्ब को आप मल्टीप्लाई होते रहते हैं तो उसको आप अलग-अलग करके ढेरों सारे गमले फ्री में तैयार कर सकते हैं। ये भी महंगे प्लांट आते हैं, तो नर्सरी में आप अगर पत्ती भी मिल जाए तो वो भी ला करके इसे लगा सकते हैं, चाहे तो बल्ब से भी इसे आप divide करके लगा सकते हैं। ढेरों सारे पौधे फ्री में बना सकते हैं। इसकी पत्तियां बहुत ही प्यारी, बहुत ही खूबसूरत देखने में लगती हैं। जैसे लेपर्ड होता है बिल्कुल उसी तरह से ये भी होता है। छेददार पत्तियां देखने में काफ़ी खूबसूरत लगती है, तो इसे आप ज़रूर लगाइए अपने Garden में। उसके बाद दोस्तों ये है स्नेक प्लांट सेंसिवेरिया। इसमें वैरायटीज़ भी ढेरों सारे आते हैं। एक बड़े पत्तों वाला आता है, एक छोटे पत्तों वाला होता होता है। तो इसमें बगल साइड से ढेरों सारे बेबी प्लांट मल्टीप्लाई होते रहते हैं। तो इसको आप अलग अलग करके डिवाइड करके लगा सकते हैं। और ये एक एयर प्यूरीफाइड प्लांट भी है, काफ़ी खूबसूरत इसकी पत्तियाँ होती हैं, देखने में अच्छी लगती हैं। और ये भी इंडोर परमानेंट प्लांट है दोस्तों। और एक बार नर्सरी से लाएंगे तो बार बार ख़रीदने की ज़रूरत नहीं, ढेरों सारे पौधे आप डिवाइड करके लगा सकते हैं, बना सकते हैं। पत्तियों से भी ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। पत्तियों से कटकर इसे पानी में या मिट्टी में या सैंड में किसी भी तरह ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये है स्पाइडर प्लांट। ये भी काफ़ी खूबसूरत पत्तियों वाला पौधा है, इंडोर प्लांट है और छोटे-छोटे गमलों में लग जाती है। इसे भी आप Root division से डिवाइड करके लगा सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत हैंगिंग बास्केट में लगेगा और चाहे तो छोटे-छोटे प्लांटर्स में, वेस्ट मटेरियल्स में आप इसे लगा सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत लगता है। ये भी आपको नर्सरी में पचास से साठ रुपये मिल जाएंगे पर प्लांट। एक बार नर्सरी से लाएंगे तो बार बार लाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। इसकी मिट्टी अगर लाए हैं, नया बना रहे हैं, तो इसकी मिट्टी एक पार्ट मिट्टी, एक पार्ट सैंड और हाफ पार्ट कंपोस्ट मिला करके अपने प्लांट को लगा दीजिए। बहुत अच्छे से सर्वाइव करेगी आपकी प्लांट। उसके बाद दोस्तों ये है इंसुलिन का प्लांट। अभी बहुत अच्छा समय चल रहा है। अगर इसे आप डिवाइड करना चाहते हैं तो ढेरों सारे प्लांट डिवाइड करके या कटिंग से बना सकते हैं, नहीं तो विंटर में ये डोरमेंसी में चला जाता है। तो इसकी जो जितनी भी सारी ब्रांचेस हैं, पत्तियां हैं, वो सारी ख़त्म हो जाती हैं। बस इसके जो राइजोम है बस वही बचते हैं। तो अभी अच्छा समय चल रहा है। इसे अब अगर आप डिवाइड करना चाहते हैं तो डिवाइड करके ढेरों सारे प्लांट फ्री में तैयार कर सकते हैं। और एक मेडिसिनल प्लांट भी है, जो शुगर के पेशेंट हैं उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद पौधा है ये। उसके बाद दोस्तों आप पर्पल हार्ट को भी डिवाइड करके Root division से लगा सकते हैं और काफ़ी खूबसूरत लगता है ये पौधा। इसमें पिंक कलर के छोटे-छोटे फ्लावर भी खिलते हैं। इसे आप कटिंग से और Root division दोनों तरह से लगा सकते हैं और इसे छोटे-छोटे बास्केट में या वेस्ट मटेरियल्स में भी लगा सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत लगती है इसकी पत्तियां देखने में। ये भी बहुत जल्दी मल्टीप्लाई होता रहता है और इसे आप कटिंग से डिवाइड करके लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये है एग्लोनिमा का प्लांट। स्नो एग्लोनिमा हो चाहे लिपस्टिक एग्लोनिमा हो, कोई भी पौधा हो, ये भी Root division से डिवाइड करके ढेरों सारे आप पौधे फ्री में ही बना सकते हैं। बगल बगल साइड से इसमें बेबी प्लांट सब बनते रहते हैं, तो उसको आप निकाल करके Root division उसका कर कर उसको ढेरों सारे पौधे बना सकते हैं। एक बार लाएंगे तो आपके Garden में सालों साल बना रहने वाला पौधा है। ये भी महंगे मिलने वाले प्लांट होते हैं, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ जैसा प्लांट हो वैसा आपको प्राइस मिलेगा। तो एक बार लाएंगे आप ढेरों सारे पौधे फ्री में तैयार कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये है फर्न, बोस्टन फर्न। ये भी काफ़ी खूबसूरत प्लांट होता है, छोटे-छोटे इसकी पत्तियां होती हैं। इसे लोग अपने घरों में लगाना पसंद करते हैं और बुके में भी ये यूज किया जाता है। तो इसे भी आप डिवाइड करके लगा सकते हैं। नीचे से इसमें बल्ब छोटे-छोटे होते हैं तो इसे डिवाइड करके लगाया जाता है, कटिंग से ये नहीं लगता है। उसके बाद दोस्तों ये है कैक्टस कैक्टस भी जो नीचे से बगल साइड से सब बेबी प्लांट ये प्रोड्यूस करता रहता है, निकालता रहता है। तो वहाँ से इसको आप निकाल करके, हटा करके आप ढेरों सारे प्लांट फ्री में तैयार कर सकते हैं। ये वाला कैक्टस जो है ये नीचे से बेबी प्लांट देता है दोस्तों, ऊपर से इसमें नहीं निकलता है। उसके बाद अगर आप रेन लिली के प्लांट को डिवाइड करना चाहते हैं, इस समय मल्टीप्लाई अगर ज़्यादा हो गए हैं, उसमें ज़्यादा बल्ब हो गए हैं तो उसको आप डिवाइड करके लगा सकते हैं। मैंने कुछ दिन पहले ही इसको लगाया है दोस्तों, देख सकते हैं इसमें फ्लावर भी खिलने लगे हैं, बहुत ही खूबसूरत फ्लावर खिलते हैं इसमें। और ये बारिश के समय ही खिलता है, जब बारिश होती है तो ये अपना खिलना शुरू कर देता है दोस्तों। तो वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करिए। न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंच सके। तो ये सारे पौधे आप मल्टीप्लाई करके ढेरों सारे पौधे फ्री में तैयार कर सकते हैं, एक पौधे से सैकड़ों पौधे बना सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, ओके बाय, हैप्पी gardening.